साइन्स और टेक्नलोजी की दुनिया में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं दुनिया के सबसे बड़े टांस्पोर्टेशन ओप्रेसंस के बारे में जिन में शामिल है एक पूरी ओयल रिग से लेकर एक होटेल को एक जगे से दूसी जगे तक ले जाने का सफर तो चलिए सुरू करते हैं ये है बरकट ओयल रिग जो की दुनिया की सबसे बड़ी ओयल रिग है जिसका इस्तिमाल समुद्री सते के नीचे पड़े ओयल को भार निकालने के लिए किया जाता है साल 2014 में इस 42,000 टन वजनी ओयल रिग को इसके वर्क स्टेशन तक पहुचाने के लिए ALE Heavy Lift नामक कमपनी को इसके ट्रांस्पोर्टेशन की जिम्मेदारी दी गई इसे लिफ्ट करने के लिए 4 जैक्स को इसके चारो कोनों पर टाउर की सेप में लगाया गया 11 गंटों की मैनत के बाद इस ओयल रिग को SPMT पर लिफ्ट करके इसकी वर्किंग लोकेशन तक ले जाए गया यह है Self-Proppelled Modular Transport जिसे नॉर्मली SPMT का जाता है इनके बिना किसी भी भारीब टांस्पोर्ट ओपरेशन को परफॉर्म कर पाना impossible है इन SPMT को एक साथ जोड़ कर कितना भी बड़ा moving platform तेयार किया जा सकता है इन में hydraulic jack भी लगे होते हैं इनकी सबसे खास बात यह होती है कि इनके tire किसी भी direction में move कर सकते हैं इन SPMT ने दुनिया भर में कई बड़े बड़े transport operation परफॉर्म किये हैं जिन में से एक है यह ship transport जिसमें समुद्र में पूरी तरह से डूप चुके एक 17,000 टन वजनी ship को वापस किनारे पर लाकर SPMT पर लोड किया गया फिर इस ship को किनारे से दूर ले जाकर वापस इसकी maintenance की गई यह है endover जो की NASA की एक retired space shuttle है 2011 में इसकी retirement के बाद इसे एक trailer की मदद से Los Angeles के एक museum में ले जाए जाना था 78 टन वजनी इस space shuttle को सड़क के रास्ते कई परिसानियों का सामना भी करना पड़ा लेकिन finally 3 दिन पूरे सहर के चक्कर लगाने के बाद इसे सुरक्सित museum में पहुँचा दिया गया ये है एक retired generator जिसकी retirement के बाद इसे California से यूटा ले जाए जाना था 400 टन वजनी इस power generator को दो SPMTs को मिला कर 192 टायर वाले trailer पर लोड किया गया 11 दिन के सफर के बाद इसे 1366 किलो मिटर दूर इस्तित यूटा सहर पहुँचा दिया गया ये है Fairmount Hotel जिसे 1906 में बनाय गया था San Francisco में इस्तित ये hotel एक road project के बीच में आ रही थी government के orders के बाद इस hotel को तूटने से बचाने का एक मात्र solution था इसे यहां से किसी और जगे ले जाना 1985 में इस hotel को 288 टायर पर बने जेक के जरिये उठा कर दूसरी जगे शिफ्ट किया गया 1650 टन वजनी इस hotel को दूसरी जगे शिफ्ट करने में तीन दिन का समय लगा और आज भी ये hotel वहीं सुरक्सित मोजूद है ये है Troll A platform Norway में इस्तित इस platform को 1996 में बनाय गया था सबसे पहले इसके pillars को पानी में खड़ा किया गया और फिर 12,00,000 टन वजनी oil rig को 10 टक बोर्ट की मदद से खीच कर इस पर चड़ाय गया oil rig को किनारे से 120 किलो मीटर इस तक लाने में पूरे एक वीक का समय लगा और इसी वज़े से ये दुनिया के सबसे भारी transport operations में गिना जाता है दोस्तों आपको इन में से कौन सा operation ज़्यादा खतरनाक लगा अपने विचार हमें comment box में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे like और share करना ने भूलें और ऐसे ही interesting वीडियो के लिए हमारे चैनल को भी subscribe करना बिलकुल ना भूलें